नमस्कार, आप देख रहे हैं Bharat Express. आज चैत्र नवरात्रि का सातवां दिन है। Chaitra Navratri ke saatvein din यानी आज मां दुर्गा के सबसे शक्तिशाली स्वरूप देवी कालरात्रि की पूजा होती है। कालों की काल मां कालरात्रि ने शुंभ निशुंभ के साथ रक्त बीज का संहार करने के लिए अवतार लिया था। मां कालरात्रि की उपासना तंत्र साधना के लिए भी अहम मानी जाती है। नवरात्रि में मां कालरात्रि की उपासना से शत्रु और विरोधियों से मुक्ति मिलती है। देवी कालरात्रि जिस पर प्रसन्न हो जाए उसकी बड़ी से बड़ी विपदा टल जाती है। यहाँ तक कि शनि के अशुभ प्रभाव में भी कमी आ जाती है और नकारात्मक शक्तियों का अंत हो जाता है। ऐसे में आज हम अपने इस खास कार्यक्रम में ये जानने की कोशिश करेंगे कि माँ कालरात्रि स्वरूप की कैसे पूजा अर्चना की जाए, साथ ही पूजा के दौरान क्या-क्या सावधानियां हमें बरतने की आवश्यकता है। स्टूडियो में इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं पंडित सुनील भारद्वाज जी। बहुत बहुत स्वागत।
जय माता।
जय माता दी। जो माँ के सातवें स्वरूप की महिमा के बारे में हमें बताएंगे। तो शुरू करते हैं अपना खास कार्यक्रम ओम नमः चंडिकाय। पंडित जी, माता के सभी स्वरूप मंत्रमुग्ध कर देने वाले हैं, लेकिन माता का ये स्वरूप जो आज का स्वरूप है वो काफी भयावह प्रतीत होता है। जरा इस स्वरूप के बारे में बताइए।
जैसे आपने कहा भयावह प्रतीत होता है, ये है भी भयावह, मगर ये सबके लिए भयावह नहीं है, ये भक्तों के लिए कल्याणकारी है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
सबसे पहले तो ये बताते हैं, आप स्वरूप का वर्णन करने से पहले भक्तों के लिए कल्याण के लिए माँ ने ये स्वरूप रखा है, तो इसलिए इस स्वरूप को निरंतर निहारते रहना चाहिए, चिंतन करते रहना चाहिए।
जी। हम्म।
इनका जो स्वरूप है वो आपको इतना मन प्रसन्न करने वाला होगा कि समझ लीजिए आपका सहस्त्र खुल गया आज।
हम्म।
अब सबसे बड़ा पहली बात देखें कि इनका जो स्वरूप है ये क्यों आया।
बिल्कुल।
समय समय युगों में ऐसा होता है कि राक्षसों का प्रकोप बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है।
हम्म।
अब जब प्रकोप बढ़ गया तो ऐसा माँ का जो ये स्वरूप है ये तभी धारण करती हैं। अब इस स्वरूप का वर्णन बहुत सुंदर है देवी भागवत में कि गर्दभ पर सवार है।
जी।
अब इस पे सवार होने का तो ये सवारी किसी की भी नहीं है, ये सवारी ही अलग है माँ की।
हम्म। हम्म।
इसको बोझा उठाने के काम में किया जाता है।
हम्म।
जब बहुत ज़्यादा वजन पड़ जाता है तब इसका इस्तेमाल किया जाता है और माँ इस पर सवार है।
हम्म।
तीन नेत्र हैं गोल, तीन नेत्र किसके हैं?
हम्म।
बाबा के।
जी।
और नेत्र किसने बनाए? बाबा ने जब कहा आप जाओ तो तीन नेत्र धारण किए, वो बाबा का स्वरूप है।
हम्म।
और नासिका से ज्वाला निकल रही हैं अग्नि की,
हम्म। जी।
बाल बिखरे हुए हैं।
बिखरे हुए हैं।
बाल बिखेरना, नासिका से ज्वाला निकलना, तीन नेत्र होना और अभय मुद्रा वर मुद्रा सीधे हाथ से करी है।
हम्म।
अभय मुद्रा वर मुद्रा माँ की सीधे हाथ से आप देखेंगे।
हम्म।
और उल्टे हाथ में कांट, गले में तो इनके कांटे की माला है और उल्टे हाथ में इनके दोनों शस्त्र हैं, एक तो खड़क है और एक कांटा है।
हम्म। जी। हम्म।
इसका देखो भाव समझें कि ये मेरे कहते हैं ना बाएं हाथ का काम है,
हम्म।
ये मेरे दाएं हाथ का नहीं, दाएं हाथ तो कल्याण के लिए उठाया है। दा, दाएं हाथ को आप इनके दाएं हाथ की तरफ देखेंगे तो आप ये कल्याण, ये कल्याण के लिए उठाया, और बाएं हाथ में जो है वो इतना स्वरूप भयावह है कि उसको देखने से मन विचलित होता है, क्योंकि रंग इनका नीला गाढ़ा काला,
जी। हम्म।
काल रात्रि का जो स्वरूप है वो काला है। ये दोनों हाथों में अभय मुद्रा वर मुद्रा से शुभकारी भी कहलाया इनका नाम है,
हम्म।
इनका एक नाम है शुभकारी, ये शुभ फल देती हैं। इनका शरीर तपस्या की वजह से भी जल गया था।
अच्छा।
हम्म, ये भी कहा गया है कि कालरात्रि वाले दिन माँ ने तपस्या भी करी थी, क्योंकि इसलिए इनका शरीर काला भी पड़ गया था, क्रोध अवस्था में भी काला पड़ गया था, क्योंकि भगवान शिव स्वयं गरल को धारण करे हैं गले में, तो वो गरल का स्वरूप इनके इस रूप में आया,
हम्म। हम्म।
तो विष है भरा हुआ, क्योंकि इन्होंने अब संहार करना है, शुंभ निशुंभ का करेंगी फिर रक्त बीज का करेंगी, वो भी कथा में इनकी बहुत सुंदर।
जी जी।
तो उस रूप उसके लिए, क्योंकि वो मर नहीं रहे थे, इस रूप को निहारने से, इस रूप को देखने से, इस रूप का चिंतन करने से जो प्राणी काल रात्रि की आराधना पूजा इस रूप को देखने से करता है, मंथन करता रहता है, ये स्वरूप एक और बात है कि आपका ये सहस्त्र खोलेगा।
हम्म। सहस्त्र चक्र।
आज का जो स्वरूप है ये आप सहस्त्र पर पहुंच गए, मूलाधार से प्रारंभ करें, आप सहस्त्र तक पहुंच गए।
हम्म।
अब आपके मन में या आपके शरीर में कोई भी रोग व्याधि है वो उसका निराकरण हो गया।
हम्म।
होगा नहीं कहा इसमें, हो गया।
हो गया।
आपका सहस्त्र खुल चुका। अब जब सहस्त्र आपका खुल चुका तो आप फिर अब तीनों लोकों में आप समझ लीजिए भ्रमण कर सकते हैं मानसिक रूप से।
हम्म।
क्योंकि पहले तो आपको भाई जैसे हम पूजा करते हैं, पाठ करते हैं, तो उसके लिए शुद्धिकरण जरूरी है, व्यवस्था जरूरी है। ऐसे आप व्यवस्था करते हुए मूलाधार से सहस्त्र का है, सातवें दिन योगी लोग अपने शरीर की कायाकल्प कर चुके होते हैं। इसके बाद उनको सिद्धियां प्राप्त होती हैं। बाद के दो दिनों में
जी।
वो सिद्धियां प्राप्त होती हैं।
हम्म।
इस रूप से जो भी कुछ बचा हुआ होता है, जो शरीर में रोग, व्याधि, कष्ट, कलेश, कंटक, अज्ञानता, दुख, दर्द, वो सब दूर निकाल देते हैं।
हम्म।
इसीलिए काल रात्रि की पूजा का विधान रात्रि को कहा गया है।
जी, बाकी सभी जब हम पूजा अर्चना करते हैं सुबह के वक्त की जाती है, लेकिन काल रात्रि एकमात्र ऐसा स्वरूप है जब आराधना करते हैं तो रात का वक्त चुना जाता है।
देखिए, नवरात्रि और ऊपर से काल रात्रि, तो काल रात्रि का तात्पर्य हुआ कि आपने मंत्र साधना, तंत्र साधना इसके लिए की गई है।
जी। हम्म।
मंत्र साधना, मंत्र को सिद्ध करना हो तो नवरात्रि में चैत्र पक्ष की काल रात्रि को रात्रि के समय इसका मुहूर्त निकाला जाता है अपनी कुंडली के हिसाब से, अपनी ग्रह गोचर की स्थिति के हिसाब से। फिर उसमें बहुत सुंदर वेदी बनाई जाती है, माँ का आह्वान किया जाता है, रात्रि में उन देवी के मंत्रों का उच्चारण किया जा सकता है। रात्रि को आपको शत्रु भय है, आप कर्जे में आ गए हैं, आप किसी बंधन में हैं, कोई कष्ट है, कोई रोग है, कोई असाध्य रोग आपको पीड़ित कर रहा है, या आपके घर में कोई वास्तु दोष है, आपको लगता है दस दिक्पाल आपको कहीं से पीड़ित कर रहे हैं, या क्षेत्रपाल की आपको समस्या है, आपके घर में कहीं आने वाले समय में कोई मांगलिक कार्य हुआ ही नहीं,
हम्म। हम्म।
कुंडली के अंदर कोई ऐसा दोष हो, ग्रहण दोष योग बना हुआ है, काल सर्प है, मांगलिक दोष है, लड़की का विवाह नहीं हो रहा, बंधन में है, बंदी बना लिया गया हो, जाने अनजाने में उससे गलती हो गई हो, इन सब कष्टों के निवारण के लिए काल रात्रि का अमुक समय निकाला।
हम्म।
जो भी समय निकलेगा उस समय निकालने के बाद काल रात्रि के मंत्रों का आह्वान किया जाएगा, उन दस महाविद्याओं का आह्वान किया जाएगा और काल रात्रि से विनती की जाएगी कि आप हमारे कष्टों को हरो, और ये तत्काल लाभ मिलता है।
जी। हम्म। तत्काल लाभ मिलता है। अच्छा।
इसका इसका लाभ आपको 40 दिन में मिल जाएगा, यानी कि वो नक्षत्र घूम के नहीं आएंगे तब तक अगर आप विधि पूर्वक इसका कर पाए तो लाभ मिलेगा।
हम्म। हम्म। अच्छा पंडित जी, माँ की आराधना करते वक्त क्या-क्या सावधानियां अब हमें बरतने की जरूरत है, क्योंकि माता का स्वरूप इतना शक्तिशाली है, अगर हम सही ढंग से इसका करेंगे तो बहुत अच्छा फल मिलेगा।
सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि आप शुद्धिकरण बहुत ज़रूरी है। आप आज सहस्त्र चक्र में पहुंच गए हैं तो सहस्त्र का तात्पर्य हुआ कि आपका अंतःकरण शुद्ध हो चुका। शुद्ध मन से आप बैठकर माँ की पूजा आराधना करें।
हम्म।
सबसे पहले
हम्म।
आप साधना करना चाहते हैं, माँ की उपासना करना चाहते हैं तो रात्रि का समय जैसे हमने बताया, मगर व्यवस्था आपकी जो होनी चाहिए वो बिल्कुल शुद्ध होनी चाहिए। आप किसी भी द्वेष में ना जाएं, कोई जल्दीबाजी में ना जाएं, किसी के लालच में ना जाएं, या ऐसा काम ना करें पूरे दिन में जो किसी को पीड़ा दे आपसे।
हम्म।
सारा सामान एकत्रित करें, ईशान स्थान ढूंढें घर में, वहाँ बैठ जाएं। पुरोहित को बुला सके तो अति उत्तम, कोई योग्य ब्राह्मण इसके लिए आपको मिले तो उनसे बुलाकर ऐसी व्यवस्था कराएं। घर में होम जरूर करना चाहिए। अब उनके लिए भी कि कैसे व्यवस्था करें, जो लोग नहीं कर सकते, जा नहीं सकते, या जो लोग करा नहीं सकते तो स्वयं कैसे करें, ये भी समझ लीजिए।
हम्म। जी।
नारियल ले आइए, नारियल,
हम्म।
नारियल की को समीधा बनाइए आज के दिन।
अच्छा।
आज के दिन गोला होता है ना, सूखा गोला, लकड़ियों की जगह उसका इस्तेमाल
जी। हम्म।
आज के दिन स्वयं कर लीजिए। बहुत सारे मंत्र हैं, मंत्र हम आपको बता देते हैं। उन मंत्रों से आज के दिन माँ का आह्वान कीजिए और अपने दुख दर्द कंटक के लिए माँ से आग्रह कीजिए कि इन सबको विपत्तियों को मैं संसारिक बंधनों में बंधा हुआ हूँ, जन्म और मृत्यु यहाँ पर पीछा नहीं छोड़ती है, मुझे आप अपनी शरण में लीजिए और मेरी समस्त सांसारिक जितनी जो कष्ट बाधाएं हैं यहाँ पर उनसे मुझे मुक्त करके मेरा जीवन सफल बनाइए, मुझे अपनी शरण में ले लीजिए।
हम्म। हम्म।
मणिलोक का चिंतन करते हुए, माँ का उस स्वरूप का चिंतन करते हुए वो सारे आपके कष्ट बाधाएं दूर होंगी, जैसे इनकी कथाओं में मिलता है।
हम्म। हम्म। अच्छा पंडित जी, आपने लोगों को पीड़ा ना देने की बात कही, लेकिन क्योंकि माता रानी को तंत्र साधना के लिए भी जाना जाता है, कई लोग ऐसे होते हैं दूसरों को नुकसान पहुंचाने के लिए टोना टोटका भी इस दिन वो करते हैं, तो ऐसी चीजों से कैसे अपने आप को बचाएं?
देखिए, काल रात्रि का आपको बड़े आसानी से चित्र मिल जाएगा।
हम्म।
इसको अपने घर के मंदिर में इस चित्र को सुंदर तरीके से व्यवस्थित करके स्थापित कीजिए।
हम्म।
यहाँ सुंदर भी कहा है, स्थापित भी कहा है और व्यवस्थित तरीके से लगाइए, अच्छे से लगाइए। और ध्यान दीजिए, पूरे साल में आज तो आपने पूजा कर ली, वो नया चित्र है, कल को कहीं फट ना जाए, खराब ना हो जाए, उसको संभाल के रखिएगा।
जी। हम्म। हम्म।
अब आपका जब ये चित्र होगा, कुछ मंत्र कहे गए हैं, उन मंत्रों का प्रातःकाल और संध्याकाल नाम लेना होगा,
जी।
तब आप दूसरे के तंत्र साधनाओं के चक्कर में नहीं आओगे, तो आपकी माँ रक्षा करेगी।
हम्म।
देखो दोनों हाथ बताए ना, जो अभय मुद्रा वर मुद्रा, वो यहाँ काम करेगी आपके लिए।
जी।
वैसे वो काम नहीं है कि खड़क है एक में, कांटा है एक में माँ के पास, और वो जो वज्र है माँ के, उनसे आपकी रक्षा होगी और अभय मुद्रा वर मुद्रा आपको कल्याण के लिए माँ ने उठाए हैं।
हम्म। हम्म।
तो दोनों स्थिति में आप इनका चित्र लगा के रखें।
और ये नियम बना लें, कोई सूतक है पातक है, उस समय की व्यवस्था तो नहीं होगी, वो मानसिक रूप से कर सकते हैं।
हम्म।
जब आप मानसिक रूप से कर सकते हैं, मन में स्मरण कर सकते हैं, मगर मंत्रों का उच्चारण प्रातःकाल संध्याकाल कीजिए। और माँ का जो बगलामुखी स्वरूप है उसका रात्रि में भी प्रतिदिन कर सकते हैं।
जी। हम्म।
काल रात्रि का तो करेंगे करेंगे, बगलामुखी आज के दिन बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि आज के दिन बगलामुखी की भी माला एक माला जरूर करनी चाहिए,
हम्म। जी।
क्योंकि ये आपको जादू टोना टोटका जो जिस तरीके के कही गई हैं, हाँ, नकारात्मक जितनी भी शक्तियों का लोग इस्तेमाल करते हैं शत्रु को बलहीन करने के लिए जो करते हैं, तो वो आज के दिन बगलामुखी का मंत्र उच्चारण करने से या काल रात्रि का मंत्रों का उच्चारण करने से अवश्य लाभ मिलता है।
जी। नकारात्मक चीजें होती हैं। हम्म। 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 अच्छा, शत्रु और विरोधियों से भी बचे रहते हैं हम।
देखिए, वो शत्रु विरोधी क्या है, जैसे माँ की कथा में ही बहुत सुंदर है
हम्म।
कि शुंभ निशुंभ थे, दुर्गा सप्तशती में सब लोगों ने बहुत पढ़ा, वो रक्त बीज थे।
हम्म। हम्म।
माँ भगवान शिव के पास सारे देवता गए, भगवान शिव से कहा कि ये तो यहाँ तो त्राहिमाम त्राहिमाम है, इन्होंने तो यज्ञ पूजा अनुष्ठान सब बंद करा दिया हमारा, विध्वंस कर देते हैं जैसे ही हम यज्ञ पूजा करते हैं तो ऋषि मुनि सब देवता मिलके गए।
हम्म। जी।
क्योंकि राक्षस अपनी तांत्रिक शक्तियों से, जैसे आपने पूछा, उसके बल पे शक्ति उपार्जन करते थे और शक्ति के बल पे लोगों का यज्ञ पूजा पाठ विध्वंस करते थे और कहते थे सिर्फ हमारा ही नाम लो, देवता तो बलहीन कर दिए हमने, और इंद्र पर विजय प्राप्त कर लेते थे।
जी। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो भगवान शंकर ने माँ को कहा कि आप जाओ, अपने भक्तों का, अपने पुत्रों का, अपनी संतानों का कल्याण करो।
हम्म।
तब माँ ने ये स्वरूप रखा। देखो, शुंभ निशुंभ को तो माँ ने मार दिया, वो रक्त बीज ने एक ऐसा ले रखा था वरदान की मेरा रक्त जहाँ गिरेगा मैं फिर उग जाऊंगा, मेरा रक्त जहाँ गिरेगा मैं फिर उग जाऊंगा।
जी। हम्म।
रक्त नाम ही उसका रक्त बीज है।
जी।
अब दुर्गा तो गई, दुर्गा का स्वरूप रख के माँ ने सबका संहार इसका भी कर रही थी, मगर वो फिर पैदा हो जाता था।
हम्म।
माँ थक गई, तब उन्होंने कालरात्रि बनाई।
जी। हम्म। हम्म।
कालरात्रि जो है माँ ने अपनी शक्ति से बनाई है। फिर तो उन्होंने नरमुंडों की माला धारण करती गई और जो रक्त गिरता था उसको मुंह में
हम्म। जी।
गिरने ही नहीं दिया।
हम्म।
अब जब जमीन पे गिरेगा नहीं तो पैदा कहाँ से होगा, तब उसका संहार किया था। तो आपका जो प्रश्न है कि इनकी उपासना से बचेंगे कैसे, आप अपने मंत्रों को इतना करते रहिएगा,
हम्म।
आप अपने कवच को बना। आज आप सहस्त्र में पहुंच गए, आपका ज्ञान उपार्जन हो चुका।
जी।
आज आपका ज्ञान का अंकुर फूट चुका, आप समझ चुके हैं कि किस प्रकार से आपने अपनी काया को कल्प करना है।
हम्म।
ये साधना का समय है और आज का दिन तो मंत्र का भी समय है, मंत्र साधना का भी समय है और शारीरिक रूप से कायाकल्प करने का भी समय है।
जी।
ये दिन जब सहस्त्र खुलता है तो आपकी मन के अंदर जितने भी कष्ट कलेश होते हैं वो उनसे आपको मुक्ति मिलती है।
हम्म।
इस लोक में जब तक आप रहेंगे माँ कालरात्रि के आशीर्वाद से आपको रोग, शत्रु, कष्ट, कलेश छू नहीं पाएंगे।
हम्म।
जो मंत्र आपको आते हैं उन मंत्रों से आप कीजिए।
अच्छा पंडित जी, माता का कोई ऐसा विशेष मंत्र जो आज हमें उसका जप करना चाहिए, उच्चारण करना चाहिए?
बड़ा सरल है, छोटा मंत्र बताते हैं।
जी।
ओम एम ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच।
हम्म।
एक माला तो आप इसकी कीजिए, बड़ा सरल।
जी।
ओम एम ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच, बस ओम एम ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच।
हम्म।
इस उंगली को हटा के रुद्राक्ष की माला से कीजिए आज।
हम्म। अच्छा, मध्यमा और तर्जनी का प्रयोग करना है।
हिरण मुद्रा जो होती है ना हमारी, वो चलेगी आपकी है।
जी जी, दोनों चलेंगे।
हाँ, ये तो चले, ये ऐसे ही चलेगी अंदर जो कंठी के अंदर होती है।
हम्म। हम्म।
इसके बाद महा, जैसे आप देवी का अनुष्ठान करते हैं तो उसी लिए बड़ा सरल एक मंत्र और बताते हैं। या देवी सर्वभूतेषु कालरात्रि रूपेण संस्था नमस्तस्यै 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 नमो नमः। ये भी आसानी से कर सकते हैं।
जी।
दस महाविद्याओं में कर सकते हैं। ऐसे ही आप जयंती, मंगला, काली, भद्र, काली, कपालिनी, दुर्गा, क्षमा, शिवा, दात्री, स्वाहा, स्वदा, नमस्तुते, ये मंत्र।
जी।
रात को आपको भय रहता है। अच्छा, इसमें एक और चीज़ बता दें कि जो लोग लगता है कि मेरे को नज़र बहुत लगती है,
हाँ, ये मेरा प्रश्न होने वाला था पंडित जी।
<laughs> नज़र बहुत लगती है, या वो मेरे से जेलेसी बहुत करते हैं, मैं बहुत अच्छा ड्रेसअप होकर जाता हूँ या मैं जाती हूँ जो भी, तो मेरे को लोग नज़र बहुत लगा देते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ध्यान रखिएगा, या मेरा शत्रु बहुत प्रबल हो रहा है, वो मेरे पे अनायास मुझे परेशान कर रहा है, या मेरे को किसी संकट में फंसाने की कोई कोशिश कर रहा है।
जी।
ओम ह्रीं बगलामुखी सर दुष्टानाम वाचा मुखम पदम स्तंभाय जीवाम कीलम कीलम बुद्धि विनाशनाय ओम ह्रीं स्वाहा। इसका होम कर लो।
हम्म।
वो जो गोले का हमने बताया था आयोजन करके, लकड़ियों की जगह गोला ले लीजिए, उससे आयोजन कीजिए और होम कीजिए उससे।
हम्म।
आप हो सके तो हवन करेंगे तो माँ के मंत्रों का उच्चारण कीजिए। उसके बाद लक्ष्मी के लिए महालक्ष्मी नमस्तभ्यम नमस्तभ्यम सुरेश्वरी हरिप्रियम नमस्तभ्यम नमस्तभ्यम दयानिधे ओम महालक्ष्मी च विद्महि विष्णु पत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात्। ये लक्ष्मी गायत्री कर लीजिए।
हम्म।
तो लक्ष्मी का बहुत सारे <laughs> मंत्र कर लीजिए। आप शांति के लिए कि शांति रूपेण संस्था, भक्ति रूपेण संस्था, बच्चों की बुद्धि के लिए तो बुद्धि रूपेण संस्था, उनसे भी पांच आहुति कम, बच्चे खेलते हुए उनका हाथ लगवा के कम से कम पांच सात आहुति उनसे दिला दीजिए।
जी। हम्म। हाँ। हम्म।
और निरोग रूपेण जरूर कीजिए।
हम्म।
निरोगता के लिए माँ के मंत्रों का उच्चारण अवश्य करें। और महालक्ष्मी नमा, महाकाली नमा, महासरस्वती नमा,
हम्म।
इनका जरूर कीजिए।
जी।
सरस्वती आपकी बुद्धि को बढ़ाएंगी, और क्योंकि आप इनके दोनों हाथ जो सीधे हाथ हैं उनमें तो अभय मुद्रा और मुद्रा है, तो इनके उनका ध्यान करते हुए कि माँ हमारे को आशीर्वाद दे रही।
हम्म। जी। अच्छा पंडित जी, आज के दिन माता रानी को भोग क्या लगाना है? कुछ ऐसा होना चाहिए क्या भोग की थाली में जिससे माता रानी बस प्रसन्न हो जाए?
ये गुड़ के बने पदार्थ, आज के दिन गुड़ के बने पदार्थ और मखाने ले लीजिए, मखाने उनको पाक लीजिए, गोल गोल मखाने हैं उनको पाक लीजिए आज के दिन, गुड़ से पाकिए तो बहुत अच्छे, तो उनको आप भोग लगाइए माँ को।
अच्छा। हम्म। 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 जी। हम्म।
माँ को आज के दिन एक कन्या को वस्त्र पोशाक अवश्य दीजिए।
हम्म।
और कन्या का पूजन तो प्रतिदिन जैसे हम बताते हैं, नारियल, चुनरी और पोशाक माता के श्रृंगार का सामान एक कन्या को अवश्य दें।
हम्म। जी। हम्म।
और याद रखें कि आज के दिन विशेष रूप से आप किसी भी कन्या को कुछ डांटें, अगर घर में आपके कन्या डांटे नहीं आज के दिन,
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि आज का जो स्वरूप है माँ का वो भयावह भी है।
जी।
अगर वो आपसे थोड़ी सी नाराज हो गई तो माँ का स्वरूप थोड़ा सा आपके प्रति उतना अच्छा नहीं रहे, हाँ, तो फिर आपको थोड़ा सा कष्ट हो सकता है।
हम्म। हम्म। फलदायी नहीं हो पाएगा। हम्म।
तो इसलिए कोशिश करें, तो हम कहते हैं प्रतिदिन नहीं करना चाहिए, मगर विशेष रूप से घर की किसी भी कन्या को कुछ कहना आज के दिन नहीं।
डांटना नहीं है।
आज के दिन तो वैसे ही नहीं डांट, मगर आज के दिन तो काल रात्रि के दिन तो, तो कदापि ये तीन दिन जो अब यहाँ से शुरू हो गए ना, अब तीन दिन जो काल रात्रि के बाद आपके महागौरी और सिद्धिदात्री जो हैं, ये तीन दिनों तो बहुत बड़ा तप का दिन है।
जी। हम्म। जी। हम्म।
ये अब आप, अब इसके बाद तो आपकी सारी सिद्धियां, लौकिक अलौकिक सिद्धियां आपको प्राप्त हो चुकी हैं।
अच्छा। हम्म।
अब आपका अंतःकरण शुद्ध हो चुका है। जो अंतःकरण में दोष थे ना नीचे से ऊपर तक आते आते, तो वो शुद्ध हो चुके हैं।
हम्म।
आपके वो कमल जो हैं वो खुल चुके हैं। अब आप मेडिटेशन या ध्यान की चरम सीमा भी पार कर चुके हैं।
हम्म।
अब आप माँ के लोक के वासी हो गए, क्योंकि आप मणि लोक का चिंतन करते करते माँ के लोक में पहुंच गए हैं।
जी। अच्छा पंडित जी, माता के तो सभी स्वरूप इतने खूबसूरत हैं। जब हम श्रृंगार करते हैं तो ये माता का स्वरूप ऐसा है जो बेहद हटकर है। इस स्वरूप का श्रृंगार कैसे करना है?
देखिए, सबसे पहले तो ये जो स्वरूप है माँ का, इनको निहारने का देना है।
हम्म।
इनका आप घर के अंदर अगर आपके कालरात्रि की तस्वीर है, वैसे तो बहुत कम ही लोग रखते हैं कालरात्रि, जो दुर्गा कहना आपके पास दुर्गा, जो माँ का दुर्गा का स्वरूप है, हमने बताया कि कन्या को पोशाक दीजिए, कन्या को प्रतिदिन नारियल दिए और उसमें श्रृंगार में समझा देते हैं आपको।
हम्म। हम्म। हम्म।
कन्या जब आए आपके पास तो कन्या के तिलक लगाइए और माँ का ससदल उसके चरणों पे बनाइए।
जी।
ऐसे करके जो बनाते हैं माँ का तिकोना बनाइए, फिर तिकोना बनाइए, उस पर बिंदी बीच में लगा, वो बिंदी जो है अगर माँ लिख सकें तो आप उस पर बहुत अच्छा है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
और उसके चारों तरफ छेद यहाँ पे बिंदी आ जाएंगी और उन बिंदियों में से अपने मस्तिष्क पे लगा लीजिए।
हम्म। हम्म।
और माँ को जब आप हवन करेंगे गोले का, जैसे हमने हवन बताया, उस गोले की जो समीदा उसको रख लीजिए।
हम्म। ठीक है।
जब आप कहीं बाहर जाते हैं, जब आप कहीं किसी कार्य के जाते हैं तो उसको अपने कंठ पर लगा के जाइए, तो वो आपकी नज़र दोष से आपको मुक्ति मिलेगी।
अच्छा। हम्म। जी पंडित जी जी।
तो माँ का ये स्वरूप और श्रृंगार आपको देखने से आपके मन में शांति मिलेगी।
जी। जी, तो माता रानी के रूप को अपने मन में जरूर बसाइए, छल कपट से दूर रहिए। व्रती को कम से कम आहार का सेवन करना चाहिए, पूरी कोशिश करनी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया पंडित जी आपका, आपने हमें ऐसी बातें बताई हैं, आप हमारे साथ जुड़े, इन विशेष बातों का पालन हमारे दर्शक भी जरूर करेंगे।
जय माता दी। बिल्कुल।
Bharat Express के सभी दर्शक इन सभी बातों का ध्यान रखेंगे, ऐसी हमारी आशा है। इसी के साथ हमारे इस खास कार्यक्रम में आज के लिए बस इतना ही। कल फिर वापस लौटेंगे माता के अलग स्वरूप की कहानी लेकर, महिमा लेकर। आप देखते रहिए Bharat Express.